तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने facebook के ऊपर अपने प्रोफाइल पिक्चर के गार्ड को टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपने facebook की प्रोफाइल पिक्चर के गार्ड को टर्न ऑफ करने के लिए सबसे पहले तो आप अपने facebook के ऐप को यहाँ से ओपन कर लीजिए। यहाँ इसको ओपन करने के बाद सिंपली आप जो थ्री के ऊपर यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे ऊपर आपका नाम यहाँ पे शो हो रहा होगा, तो आप सिंपली इस पर क्लिक करके उसको ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपकी फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी और आप भी यहाँ पे देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल पिक्चर आपको यहाँ पे शो हो रही है और उसके नीचे आपको एक छोटा सा गार्ड का भी आइकन दिख रहा है। तो मतलब कि मेरी प्रोफाइल पिक्चर का गार्ड अभी यहाँ पे टर्न ऑन है। तो इसको यहाँ पे टर्न ऑफ करने के लिए आपने क्या करना है, आपको देखिए आपकी प्रोफाइल पिक्चर के नीचे एक छोटा सा कैमरे का आइकन दिख रहा है, तो आप सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिख जाएंगे और यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ नंबर पे turn off profile picture guard का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो आपने सिंपली इसको क्लिक करके यहाँ पे इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपसे पूछेगा कि आप सच में अपने प्रोफाइल पिक्चर गार्ड को टर्न ऑफ करना चाहते हैं, तो हाँ हम करना चाहते हैं, तो सिंपली यहाँ पे यस के बटन पे क्लिक कर दीजिएगा और जैसे आप इसे क्लिक करेंगे आपकी प्रोफाइल पिक्चर का गार्ड यहाँ पे टर्न ऑफ हो जाएगा। और आप ये देखते हैं मेरी प्रोफाइल पिक्चर के नीचे से वो गार्ड से का आइकन अभी यहाँ पे रिमूव हो चुका है, तो मतलब कि मेरा गार्ड यहाँ पे टर्न ऑफ हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके है जो है आप अपने facebook के प्रोफाइल पिक्चर के ऊपर से अपने गार्ड को टर्न ऑफ कर सकते हैं। तो उस फिर बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching and bye bye.